Hi guys, welcome back to Fact Tech 14। Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने भी फैक्ट टेक 14 के नोटिफिकेशंस या अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप किस तरह से suction tool को यूज करोगे कैनन के कैट्रिजेस में। तो अभी जैसा आप देख सकते हो हमारे सामने अभी जितनी भी चीज़ें हैं हम उन सभी चीज़ों का यूज़ करेंगे आज के इस वीडियो में। तो सबसे पहले जो लेफ्ट में आप जो 1 2 3 4 चीज़ें देख रहे हो इसे ही हम suction tool कहते हैं। तो suction tool आप ऑनलाइन से खरीद सकते हो कोई भी ई कॉमर्स वेबसाइट से, या फिर आप लोकली अगर आपका कोई प्रिंटर रिपेयरिंग शॉप है तो आप वहां से भी suction tool खरीद सकते हो। तो जब भी suction tool आप खरीदोगे तो आपको इतनी चीज़ें मिलनी चाहिए। तो सबसे पहले ये आपको एक मिलना चाहिए जो कि आपका एल शेप का रहेगा, इसे हम cartridge होल्डर कहते हैं। इसी में ही आप अपना cartridge रखोगे और उसके बाद सक्शन जो टूल है उसे यूज करोगे। तो ये सबसे पहली चीज़ है। उसके बाद आपको इस तरह के दो रबराइज्ड मटेरियल मिलने चाहिए, एक थोड़ा सा लंबा वाला और एक थोड़ा सा छोटा वाला। मैंने रबराइज्ड इसलिए कहा क्योंकि ये आपका रबर का बना हुआ है, इसलिए रबराइज्ड मटेरियल वाले दो इस तरह के प्रोडक्ट्स आपको मिलने चाहिए, एक लंबा एक छोटा, और ये एल शेप का प्रोडक्ट। उसके बाद आपको एक सीरिंज मिलना चाहिए। अगर आपको सीरिंज नहीं मिलता तो आप कोई भी नॉर्मली मेडिकल शॉप से खरीद सकते हो। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, सीरिंज थोड़ा सा मोटा होना चाहिए, यानी उसका जो निब है वो थोड़ा सा मोटा रहना चाहिए ताकि अच्छे से काम करे। तो जब भी आप suction tool खरीदो आपको इतनी चीज़ों की ज़रूरत है। दूसरा, हम जो cartridge आज हम यूज़ कर रहे हैं वो है कैनन का PG745 ब्लैक और कैनन का CL746 कलर। तो ये जो कैट्रिजेस आप देख रहे हो ये कैनन के बहुत सारे Inkjet प्रिंटर्स के साथ कंपैटिबल है, जैसे कैनन TS सीरीज के printer 207, 307, 3370 etcetera. Similarly Canon के MG से MG सीरीज जो है उसके साथ भी कंपैटिबल है, जैसे 2470, 2570, 2477, 2577S, 2577, उस सब प्रिंटर्स के साथ ये आपका कंपैटिबल रहता है। तो आज हम इन्हीं में ही suction tool use करेंगे और आज का प्रोसेस अगर आप जान लेते हो तो कैनन का कोई भी cartridge हो आप उसे उसी तरह से कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप चार सीरिंज देख रहे हो जिसमें मैंने डिफरेंट कलर्स पहले से ही भरा हुआ है। हम रिफिल करेंगे, उसके बाद suction tool use करेंगे। अब suction tool आप यूज कब करोगे? Suction tool आप रिफिल के बाद यूज कीजिए, यानी आपने मैनुअल रिफिल किया है या फिर CISS किट फिट किया है तो उसके बाद आप एक बार suction tool use कर लीजिए। मैं अगर खुद की बात करूं तो मैं suction tool use नहीं करता हूं क्योंकि मैं जब रिफिल करता हूं तो बहुत ध्यान से करता हूं। लेकिन कुछ कुछ केसेस में आप अगर आप बिगिनर हो, पहली बार रिफिल कर रहे हो या फिर पहली बार CISS install कर रहे हो तो अच्छा रहता है कि रिफिल के बाद एक बार suction tool use करिए। तो suction tool use करने का फायदा क्या है, आपका जो प्रिंट क्वालिटी है वो थोड़ा सा अच्छा रहेगा, दूसरा कलर का mismatch नहीं रहेगा, तीसरा अगर रिफिल करने के बाद आपका इंक नहीं निकल रहा है तब आपका निकलना शुरू हो जाएगा जो इंक है नीचे से, तो उससे क्या है आपकी जो प्रिंट क्वालिटी है वो अच्छी रहेगी।
दूसरे केस में भी आप suction tool यूज़ कर सकते हो और वो केस क्या है, सपोज आपने Inkjet Printer को बहुत दिनों तक यूज़ नहीं किया है तो बहुत चांसेस है कि जो कैट्रिजेस है वो आपका जाम हो जाएगा। तो उस केसेस में भी आप suction tool को यूज़ करके जो इंक का फ्लो है उसे वापस से रिस्टार्ट कर सकते हो, यानी शुरू कर सकते हो। तो अब हम क्या करते हैं, इन कैट्रिजेस को यूज़ करते हैं और देखते हैं कि कैसे suction tool को यूज़ किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज सबसे पहले हम कैनन का जो ब्लैक cartridge है उसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर जो स्टिकर दिया गया है उसे आप निकाल दीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो यह है हमारा कैनन का PG745 black cartridge. जो ओरिजिनल रहता है, ओरिजिनल cartridge, वो आपका इस तरह से दिखता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसमें होल किया हुआ है। ये वही वाला cartridge है जिसमें मैंने CISS kit fit किया है। आ, वीडियो बनाने के लिए मैं यही वाला यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता था वापस रिफिल के लिए मैं नया वाला cartridge को होल करके उसमें रिफिल करूँ, क्योंकि ये नया वाला है, इसमें अभी तक इंक है, इसलिए इसमें इसे मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो ये वाला जो cartridge है ये भी PG745 ही cartridge है। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें रिफिल करना है। तो रिफिल का जो पूरा प्रोसेस है उसका एक वीडियो अलग से है मेरे चैनल पर, आप जाकर उसे देख सकते हो। मैं उसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो सबसे पहले हम जो ब्लैक इंक है उसे रिफिल करते हैं। तो मैं क्या करता हूं, इसके अंदर डालकर इसे हम भर देते हैं। तो कोशिश कीजिएगा 1 M L to 1.5 M L ही आप यूज़ करें, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसे अंदर डाल देते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो इंक जो है वो हमारा अंदर चला गया है। उसके बाद आपको करना क्या है, तुरंत ही इसमें suction tool use मत कीजिएगा। तुरंत ही अगर आप suction tool use करोगे तो जो इंक हमने नीचे डाला है वो तुरंत ही बाहर आपका निकल जाएगा, तो अंदर जो स्पंज है उसमें और इंक अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं होगा। इसलिए रिफिल के बाद अप्रॉक्सीमेटली 5 मिनट्स तक आप वेट कीजिए ताकि जो इंक है वो पूरा अंदर स्पंज में लग जाए। उसके बाद आप suction tool का यूज़ कीजिए रेसिडुअल इंक और रेसिडुअल एयर को निकालने के लिए। तो इस तरह से आप रिफिल के बाद 5 मिनट्स वेट कीजिए। तब तक मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, ये हमारा एक HP का cartridge है, ठीक है। तो अगर आप HP के cartridge को और जो कैनन के cartridge को देखोगे तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा। क्या HP का जो cartridge है वो लेंथ वाइज थोड़ा सा लंबा रहता है कंपेयर टू कैनन cartridge, यानी हाइट वाइज। लेंथ वाइज आपका कैनन का cartridge लंबा रहता है HP के cartridge से। अब ईजी क्या होता है HP के cartridges में, जब आप इस तरह का suction tool use करोगे तो आप इस तरह से कैट्रिजेस को फिट करोगे, ठीक है। तो जब आप HP के कैट्रिजेस को यूज करोगे तो ये आपका पूरी तरह से अच्छे से फिट हो जाएगा, क्योंकि इसका जो हाइट है वो suction tool का जो हाइट है उसके हिसाब से ही दिया जाता है। लेकिन अगर आप कैनन के कैट्रिजेस को यूज़ कर रहे हो तब आप यहाँ पर अगर फिट करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर गैप रह जाता है। तो अगर आप इसे छोड़ दोगे तो आपका कैनन का cartridge नीचे गिर जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे आपको अपने हाथों से पकड़ना होगा, उसके बाद ही आप इसे suction tool use कर सकते हो। तो इसे हम 5 मिनट्स तक वेट करते हैं, उसके बाद इसे ही हम यूज़ करके suction tool को यूज़ करेंगे।
तो गाइज ये जो ब्लैक cartridge है इसे 5 मिनट्स हो चुका है। अब हम इसमें suction tool को यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले आपका जो cartridge होल्डर है उसे आप ले आइए। उसके बाद आपको जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था इस तरह के दो रबराइज्ड मटेरियल मिलते हैं, एक लंबा वाला और एक छोटा वाला। तो इसे कौन सा वाला कब यूज़ करना है वो आप जान लीजिए। तो अगर आप कैनन का जो कलर cartridge है उसे देखोगे तो अगर उसे उल्टा करोगे तो जो नीचे वाला आउटपुट का भाग है वो आपका छोटा रहता है, इसीलिए हम छोटा वाला जो रबराइज्ड मटेरियल है उसे यूज़ करेंगे इसमें। सिमिलरली जो ब्लैक का देख रहे हो उसका जो नीचे वाला भाग है वो थोड़ा सा लंबा रहता है, इसलिए जो लंबा वाला रबराइज्ड मटेरियल है हम उसे यूज़ करेंगे। तो अभी आपको क्या करना है, ये जो एल शेप वाला प्रोडक्ट है यानी कि जो cartridge होल्डर है उसे आप लीजिए और जो छोटा वाला भाग है उसमें आपको यहाँ पर एक छोटा सा होल मिल जाए, स्क्वायर वाला होल, तो इसे आपको वहां पर फिट करना होगा। इस तरह से आप इसमें इसे फिट कर दीजिए। फिट करने के बाद आपको कैट्रिजेस को इस तरह से इसमें प्लेस करना है। तो आप देख लीजिए स्टार्टिंग वाला आपका कॉपर प्रोसेसर का भाग है जो इस तरह से रहना चाहिए, तो ये आपका हो चुका। उसके बाद आप इसे इस तरह से पकड़िए, तो ये टाइट आपका होना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी लूज होगा तो आप suction tool use नहीं कर पाओगे। तो आपके अपने हाथों को थोड़ा सा प्रेशर देना होगा ताकि ये नीचे तक अच्छी तरह से पकड़ बना ले, ठीक है। ये आपका इस तरह से आप पकड़ लीजिए तो ये आपका टाइट हो गया, क्योंकि थोड़ा सा गैप रहता है, अगर आप छोड़ दोगे तो ये नीचे गिर जाएगा। उसके बाद आप अपना सीरिंज लीजिए और यहाँ पर नीचे आप जो होल दिया गया है उसमें अंदर डाल दीजिए। उसके बाद आपको ये आपको टाइट से ही पकड़ना होगा। उसके बाद आप इसे इस तरह से सीधा रखिए या थोड़ा सा टिल्ट रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन उल्टा मत कीजिएगा, आपको इसे खींचना होगा। तो जैसे ही आप इसे खींचोगे तो आप देखिए जो इंक है वो हमारा निकलना शुरू हो चुका है। तो इतना सारा रेसिडुअल इंक है वो हमारा निकल गया। तो इसका मतलब यह है कि ये हमारा एक्सेस इंक हमने भर दिया था। क्योंकि क्यों इसमें एक्सेस इंक इतना ज़्यादा है, जैसे मैंने कहा इसमें मैंने CISS फिट किया था तो इसका जो इंक है, जो पाइप में रहता है इंक, वो अंदर चला गया होगा, इसीलिए जो एक्सेस इंक है वो हमारा निकल गया। तो इसके बाद आप इसे इस तरह से निकाल दीजिए, 5 या 10 सेकंड रखने के बाद आप इसे निकाल दीजिए। ये वाला जो इंक है वो आप अपने बोतल में डायरेक्टली वापस फिर से भर दीजिए, वेस्टेज मत कीजिएगा। तो ये आपका suction tool इसमें यूज हो गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इंक भी निकल गया और इसके साथ थोड़ा सा आपको एयर भी मिल जाता है, जो रेसिडुअल एयर है वो भी आपका निकल गया। तो जैसे ही रेसिडुअल इंक और रेसिडुअल एयर निकल जाएगा आपका प्रिंटिंग फिर से अच्छे से शुरू हो जाएगा। तो इसी तरह से जो ब्लैक cartridge है उसमें आप जो suction tool है उसे यूज करोगे। तो अब आप देखिए नीचे से लीकेज होना शुरू हो गया, जो कि एक अच्छी बात है। इसका मतलब जो एयर है वो भी हमारा पूरी तरह से निकल चुका है। तो अब आप इसे इस तरह से रख लीजिए 10-15 मिनट्स तक, उसके बाद आप इससे प्रिंटिंग कर सकते हो। तो अब हम कलर cartridge को देख लेते हैं।
तो गाइज अब जो कलर cartridge है उसमें हम रिफिल करेंगे। मैं ज़्यादा रिफिल नहीं करूंगा क्योंकि ये भी आपका CISS का ही cartridge है, इसीलिए इसमें पहले से ही इंक होगा। मैं आपको बस वीडियो के लिए थोड़ा सा रिफिल करके दिखाऊंगा। तो जैसा आप देख सकते हो हमारे पास तीन सीरिंज अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम जो सियान कलर है उसे भर लेते हैं। मैं ज़्यादा अंदर तक मत डालिएगा, बस इस तरह से इसे स्ट्रेट रखिए और डालिए। जब भी आप भर रहे हो मेक श्योर कि सीरिंज में कुछ एयर ना रहे। तो मैं ज़्यादा नहीं भरूंगा, बस थोड़ा सा भरूंगा क्योंकि मुझे पता है क्योंकि पहले से ही इसमें है, इसीलिए लीकेज होगा। तो मैं इसमें थोड़ा सा ही भरूंगा, ज़्यादा नहीं। सिमिलरली येलो जो है उसे आप भर लीजिए, बस थोड़ा सा, और जो मजेंटा है उसमें हम भर लेते हैं। मैं ये रिफिल इसीलिए कर रहा हूँ ताकि आपको दिखा पाऊँ कि रिफिल के बाद ही सी आई जो suction tool है उसे आप यूज़ कीजिए। इसमें पहले से ही इंक है, ठीक है। तो अब हम इसे अभी साइड में कर देते हैं। सिमिलरली इसे आप फाइव टू टेन मिनट्स तक रखिए, उसके बाद जो suction tool है उसे यूज़ कीजिए ताकि जो इंक हमने भरा है वो अंदर तक जाकर अच्छे से स्पंज में आपका मिक्स हो जाए। मैं अभी इसे तुरंत ही यूज़ कर देता हूँ क्योंकि इसमें पहले से ही इंक था, तो ऑब्वियसली जो इंक हमने पहले जो CISS में था वो अच्छी तरह से स्पंज में मिक्स हो गया होगा। तो अब आपको क्या करना है, ये जो suction tool है उसे लीजिए, ये पहला वाला जो रबर है उसे आप निकाल दीजिए, जिस जो हमने ब्लैक cartridge के लिए यूज़ किया था। अब ये वाला जो है इसे आप लीजिए, ये छोटा सा है तो इससे आपको भरना होगा। सिमिलरली जैसे हमने पहले में पकड़ा था, आपको इसे इस तरह से रखना होगा और इसे अच्छी तरह से प्रेस करना होगा ताकि जो cartridge है वो आपका अच्छे से सेट हो जाए, ठीक है। तो जैसा आप देख सकते हो ये हमारा कंप्लीटली अच्छी तरह से लॉक हो चुका है। अब आप क्या कीजिएगा, आपका जो सीरिंज है उसे लीजिए, वही वाला सीरिंज आप यूज़ कीजिए या फिर कोई दूसरा कीजिए, आपके ऊपर रहता है। तो आपको वापस इससे इस तरह से अंदर डालना होगा। इसे अच्छी तरह से प्रेस कीजिएगा गाइस, नहीं तो आपका suction tool अच्छे से काम नहीं करेगा। अब आप इसे खींचिए, तो जैसे ही आप खींचोगे आप देख सकते हो जो इंक है वो हमारा निकलना शुरू हो चुका है, क्योंकि इसमें पहले से ज़्यादा इंक था क्योंकि CISS kit से भरा हुआ था, तो आप पूरी तरह से निकल, तो फोर्स देखिए वो हमारा कम हो चुका है। तो जैसे आप देखोगे अब इसे फाइव टू टेन सेकेंड्स ऐसे ही रहने दीजिए, अगर कुछ एक्स्ट्रा एयर होगा तो वो आपका निकल जाएगा। उसके बाद आप इसे खींच लीजिए। तो जैसा आप देखोगे यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा रख लेता हूँ, तो यहाँ तक हमारा जो रेसिडुअल इंक है यानी जो एक्सेस इंक है वो निकल गया। इससे क्या होगा, आपका लीकेज का चांसेस कम हो जाएगा। उसके बाद इतना एयर हमारा निकला है, यानी इसके अंदर हमारा इतना रेसिडुअल एयर भरा हुआ था। तो अब अगर आप प्रिंटिंग करोगे तो आपका प्रिंट अच्छे से होगा एंड इवन अगर आपका mismatch हो रहा है कलर तो वो कम हो जाएगा। तो ये कलर cartridge है कैनन का, इसे इस तरह से ही आप suction tool use कीजिए, और ये ब्लैक cartridge है कैनन का, जैसे मैंने कहा वैसे ही आप यूज़ कीजिए। तो गाइज आज का वीडियो बस इतना ही। एक और चीज़ आपको बता दूं, HP cartridges में कैसे suction tool use होगा उसका वीडियो पहले से है चैनल पर, आप जाकर उसे देख सकते हो। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो गाइज आप इसी तरह से suction tool को यूज़ कीजिए एक कैनन के cartridge में।
तो ये कैनन का 746 वाला cartridge है और ये जो आप देख रहे हो ये कैनन का PG745 वाला cartridge है। तो गाइज आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोस के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.